वारान से की दिवाली अदबुद है प्रधान मंतरी नरेंद मोदी भी इसके भवेता की तारीफ कर चुके हैं कासे के इसी अदबुद आयोजन के तारीफों को लेकर इस बार कन्फूजन के स्थेती है इस कन्फूजन के कारण दुनिया भर से आने वाले परेटक भी होटल और नाओ की बुकिंग को लेकर परिशान है आप भी दिवाली की तारीफ को लेकर कन्फूज है तो आज ही अपना कन्फूजन दूर कर लिजे दरसल इस साल हिंदू पंचांग में नोहंबर की 26 और 27 तारीफ को कार्थिक पूर्णिमा का जिकर है कार्थिक पूर्णिमा को लेकर हाल में ही कासे विद्वत परिशद ने बैठक के बाद प्रेस्ट रिलिद जारी कर 26 नहुंबर को दियो दिवाली की तारीक बताई थी लेकिन अब इसे आयोजित करने वाली समितियों ने पुरानी परंपरा का हवाला देते हुए उद्यातिधी में 27 नहुंबर को दिवाली मनाने का फैसला लिया है अलग-अलग घाटों पर दिवाली का आयोजन करने वाली समितियों ने एक साथ बैठक के बाद सर्वसरमत्य से 27 नहुंबर को वारानसी में दिवाली मनाने पर मुह लगाई है गंगोत्री सिवा समिती से जुड़े दिनेश संकर दूबे ने बताया कि वारानसी में 27 नोहमबर को ही दियोतिपावली मनाई जाएगी और इसी दिन पुरे घाटों को लाखो दिपों से सजाय जाएगा इसके अलाबा महा आरती का आयोजन भी होगा साथ ही साथ सांस्कृतिक आयोजन भी किये जाएगे 27 नोहमबर को उदिया तिथी में गंगा अचनान भी होगा और इसी दिन सरत पुर्णिमा से लेकर कार्टिक पुर्णिमा तक चलने वाले आकास दिप कारिकम का समापन भी किया 27 तो चुकि यह कासी का एक बहुत बड़ा पर्व है तो अभी हमारे बड़े भाई बागेश द्रस्रीजी ने इसका आपको बटाया ही होगा कि हम सभी लोगों ने एक निर्णा लिया कि हम लोग पुरातन समय ते ही कोई भी तिथी होती है तो उसको उद्या तिथी में ही मा पुर्णिमा जो है अकसर ब्रत की पुर्णिमा अलग और स्नांदान की पुर्णिमा अलग यह अकसर आता है लेकिन कासी में जो देव दीपावली मनाई जाती है वो ब्रत की पुर्णिमा के दिन नहीं बलकि स्नांदान की पुर्णिमा के दिन मनाई जाती है अगर ब्रत की पुर्णिमा और शनान दान की पुर्णिमा दोनों एक ही है तो कोई समस्या उत्पन नहीं होती लेकिन जब से देव दिपावली कासी में मनाई जा रही है हमेशा शनान दान के पुर्णिमा को ही लेकर के मनाया जाता है क्योंकि दीपदान होता है इसलिए देव दिपावली मे दिपदान किया जाता है, इसलिए वो स्रांदान कि पुरनिमा के दिन ही मनाना उचित है.